मौजिले में तैनात एक सिपाही की ट्रेन से कटकर दर्दनाक मौत हो गई घटना कोपा गंज थानक शेतर के अधरी पुलिस चोकी के पास की है जहां तैनात सिपाही प्रमोद पटेल किसी काम से स्टेशन की तरफ जा रहा था तभी ट्रेन की चपेट में आ जाने से उसकी मौत हो गई इस मामले में पुलिस ने शव का पंचिनामा कर आगे की कारिवाई कर रही है मौत सिपाही वारसी जिले के शिपुर का रहने वाला था और 2016 बैच का जवान था मौसे जाहिद इमाम की रिपोर्ट